राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। चलिए ना आज एक अचार बनाते हैं, मेरा फेवरेट अचार, ठीक है ना। खाने के साथ मुझे अचार खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है और घर में ना अचार ख़त्म हो गया था। मतलब अभी मैंने लास्ट टाइम में आ, सतरंगी अचार डाला था, तो मैंने पापा जी को पहुँचा दिया पूरा का पूरा डब्बा। शाम का खाना बना रही थी और शाम के खाने में आज मैंने बनाई है वही अपनी आलू मटर की खिचड़ी। तो मुझे ना थोड़ा सा टाइम मिल गया था, मैंने सोचा चलिए आज ना अचार बना देती हूँ, क्योंकि ये अचार ना आठ दस मिनट में टोटली बन के तैयार हो जाता है, डब्बे के अंदर चला जाता है, या ऐसा बोल सकते हो आठ से दस ही मिनट लगती है, आप खा सकते हो इस अचार को बना के। तो चलिए बनाना शुरू कर दिया है। अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि आज अनीता अचार बना रही है और कढ़ाई में पानी डाल दिया है। तो हाँ, यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें ढेर सारा पानी डाल दिया है। पानी इतना डाला है ताकि हमारी मूली इसके अंदर डूब जाए, करीब दो लीटर के जितना। उसमें मैंने दो तीन चम्मच नमक डाल दिया है और एक चम्मच के जितना हल्दी पाउडर डाल दिया है। जब तक वो अच्छे से पकेगा ना, मतलब एक उसमें उबाल सा आएगा, तो हम यहाँ पर मूली को काट लेते हैं। ये मूली हमारे खेत की मूली है, बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट <laughs> बिना खाद पानी वाली, केमिकल वाली, यानी कि है ना, शुद्ध मूली बोल सकते हैं आप इसको। आज आपको बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट बता रही हूँ। वहाँ पे मैंने दो लीटर के जितना पानी उबलने के लिए रख दिया है। इन मूलियों में अगर वज़न करा जाए ना, करीब ये डेढ़ किलो के जितनी मूली है, मेरे हाथ में ही आपको दिखाई दे रही होगी। एक तो ये बहुत ज़्यादा मोटी भी है और काफ़ी लंबी भी है। दरअसल जब खेत में से लेके आए थे ना, तो खेत में बहुत लंबी लंबी मूली हो रही है, आधी ही आई थी, आधी तो ज़मीन के नीचे रह गई थी, टूट गई थी ये। तो मैंने यहाँ पे मटर वगैरह छीली थी ना, तो मटर के छिलके रखे हुए थे, उसी में मैंने ये मूली को भी छील लिया है। अब मैंने यहाँ पे किचन काउंटर को साफ भी कर दिया है। उसके बाद हम मूली को कट करते हैं। अच्छा, मूली की जो शेप है ना, यानी अचार की जो शेप है, आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं जैसी आप पसंद करते हो। मुझे तो रैंडमली जो शेप होती है ना वो ज़्यादा अच्छी लगती है। ऐसा फील होता है जैसे कहीं बाहर बैठ के खाना खा रहे हो। मतलब जब भी कभी बाहर खाना खाते हैं या खाना खाया है हमने, तो मैं अचार वहाँ पे बोल के मंगा लेती हूँ, क्योंकि मुझे अचार खाना बहुत अच्छा लगता है खाने के साथ में, किसी भी चीज़ का अचार हो। और वहाँ पे जब अचार खाते हैं ना हम, तो वहाँ पे सारी शेप ना कुछ इस तरीके से मिलती है, उबड़ खाबड़, मतलब बहुत बढ़िया लगती है, परफेक्ट शेप कहीं भी नहीं मिलती है, ठीक है। तो मैं भी कुछ इसी तरीके की सेब काट रही हूँ। अब मैं ज़्यादा लंबी काटती तो अच्छी नहीं लगती, और ये जो मूली है ना, ये बहुत ज़्यादा मोटे मोटी थी, तो मैंने जुगाड़बाजी करके मतलब छोटी छोटी सेब काट ली है। सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, उधर मेरा बेटा घूम रहा है चादर ओढ़ के मस्ती में, ठीक है ना। और साथ में मैं अपनी जो है मतलब हांडी पे भी ध्यान रख रही हूँ, क्योंकि उसमें मेरी बन रही है नमकीन खिचड़ी। जब तक ये मैंने मूली यहाँ पे काटी थी ना, उधर पानी भी अच्छे से खोल चुका है। खोलते पानी में हमें ये मूली डाल देनी है। मूली को मैंने काटने से पहले अच्छे से रगड़ के धो लिया था, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरी मूली है, अब धोने की इन्हें ज़रूरत नहीं है। जब पानी अच्छे से खोलने लगेगा, हम ये मूली यहाँ पे डाल देंगे। अच्छा, अब आपको मैं एक टाइमिंग बताती हूँ। टाइमिंग क्या है इसकी।
जब आप खोलते पानी में इस मूली को डालोगे, ठीक है ना, आप घड़ी का टाइम देख लेना, तो आपको पूरी पाँच से छः मिनट के लिए पकानी है। आपको ये नहीं इंतज़ार करना है कि इसमें उबाल आएगा और इसको ना लगातार चलाते रहना है। यहाँ पे मैं ज़्यादा क्वांटिटी में अचार बना रही हूँ ना, तो जो नीचे की मूली है वो ज़्यादा पक जाएगी, इसलिए मैं इसको लगातार चलाती रही हूँ। और टाइम देख के मैंने इसको पाँच से छः मिनट के लिए बिल्कुल गैस का फ्लेम हाई करके पका लिया है। तो जितनी मुझे ये पकानी थी इतनी मूली पक चुकी है। चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। वैसे तो मुझे ये एक जाली जाली वाली छलनी वगैरह पे निकालना था, बट मैंने देखा तो वो स्टोर हुई रखी थी, मतलब उनका इस्तेमाल कम होता है ना, जैसे वो झरना वगैरह होता है उस पर निकाल लेते ज़्यादा सही रहता, पानी ना निचड़ जाता है एकदम। बट मुझे निकालनी पड़ती और फिर रखनी पड़ती है, तो थोड़ा सा आलस कर गई और मैंने ना इसको थाली में निकाल लिया है। चलिए सारी निकाल ली है, कढ़ाई का पानी फेंक देते हैं, वो हमारे किसी काम का नहीं है। ये जो मूली है ना, इसको करीब हम एक घंटे के लिए ठंडा होने देते हैं, ठीक है ना, या फिर इसको आप आधा घंटे के लिए पंखे की हवा में भी फैला सकते हैं। इसको सुखाने उखाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैंने बोला ना खाने का भी टाइम हो रहा है, उधर जो है हमारा खाना भी बन चुका है, बस मैं थोड़ी सी ना रोटियाँ ही बनाऊँगी। तो अब अचार को मैं खाना खाने के बाद छेड़ूंगी, करीब मुझे आधा पौना घंटा या एक घंटा ना हो जाएगा, मूली अच्छे से ठंडी हो जाएगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे खाने की तैयारी हो चुकी है। तो लीजिए खाना भी मैंने खा लिया है, ठीक है ना। अब अचार की तैयारी नहीं, अभी मैंने खाना नहीं खाया है <laughs> सॉरी मेरे मुंह से निकल गया, अभी मैंने खाना नहीं खाया है क्योंकि मुझे आज खाने के साथ अचार ही खाना है, तो इसलिए पहले मैं इसको तैयार करूँगी। परफेक्ट मेजरमेंट बता रही हूँ। टेबल पे टेबल स्पून उठा लीजिए, एक बढ़िया सा चम्मच भर के राई डालेंगे, तीन चौथाई चम्मच के जितनी काले वाली सरसों डालेंगे, तीन चौथाई चम्मच के जितनी पीले वाली सरसों डालेंगे, आधा चम्मच के जितना जीरा और एक छोटा चम्मच के जितना सौंफ डालेंगे, थोड़ी सी या फिर आधा चम्मच के जितना हम यहाँ पर अजवाइन डालेंगे, कुछ ही दाने मेथी के डालेंगे और ढाई चम्मच के जितना हम यहाँ पर धनिया डालेंगे। आज इन मसालों का हम मॉइस्चर नहीं सुखाएंगे, ऐसे के ऐसे पीस के तैयार करेंगे, क्योंकि मसाले जो है अचार में जाने के बाद ऑटोमेटिक ही भुन जाएंगे, इनका मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाएगा। मिक्सी का जार ले लिया है और सारे मसाले एक ही जगह डाल दिए हैं, अलग-अलग पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए पीस लेते हैं। अचार इस टाइम बनाने का मुझे एक और प्रॉफिट हो गया है। दिन में मुझे लाइट का बहुत इंतज़ार करना होता है। जिस टाइम मैं टाइमिंग लगाती हूँ ना रेसिपी शूट करने की, उस टाइम मेरे हाथों ना लाइट नहीं लगती है। तो शाम हो रही थी, शाम के टाइम तो लाइट परमानेंटली रहती है। तो चलिए इस मसाले को ना मैंने यहाँ पे दरदरा सा कूट लिया है। मसालों को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। जो मेथी दाना है ना वो अगर बिल्कुल बारीक हो गया ना अचार में करवाट आ जाएगा। तो थोड़ा सा दरदरा ही रखेंगे ताकि हमारे अचार में मसाला दिखता भी रहे। ऐसा बोल सकते हो। मान लेते हैं जैसे हमने सरसों डाली है ना, सरसों में से चार टुकड़े होने चाहिए, तो दरदराहट बनी रहेगा ना उसमें। ऐसा हमें कुछ मसाला पीसना है।
उसके बाद करीब सौ ग्राम के जितना सरसों का तेल डाल दिया है। अचार हमेशा सरसों के तेल में बनाना चाहिए। एक चौथाई चम्मच या तीन चार चुटकी के जितना हींग डाल के पहले उसको मैंने तड़का लिया था। उसके बाद तैयार किया हुआ सारा मसाला यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। गैस को हमें ऑफ कर देना है जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा। आँच को ऑन नहीं रखना है, तब मसाला डालेंगे नहीं तो जल जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद डेढ़ चम्मच के जितना हमें यहाँ पे डाल देना है जो है देगी मिर्च वाला पाउडर। इससे हल्का सा तीखापन आएगा और अचार में बहुत ही अच्छे से कलर भी आएगा। गैस को मैंने ऑफ करके रखा हुआ है, आप ध्यान रखिएगा। इन्हें अच्छे से मिला देते हैं। अच्छा सा कलर आ चुका है मसाले में और ये तैयार की हुई मूली यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है ना। मैं चाह रही थी इस अचार को कम तीखा बनाना ताकि बच्चे भी खा लें, मतलब किसी का मुंह ना जले। लेकिन जब मैंने इसको खाया ना तो मुझे मज़ा नहीं आया। मैंने ना इसमें बाद में मिर्च भी लगाई थी, चलिए वो भी आपको दिखाऊंगी। जैसे हमने यहाँ पे मूली डाल दी है ना, तो पानी जो थोड़ा बहुत मूली के अंदर होगा ना उसको बचा लेना है, पानी यहाँ पे नहीं डालना है हमें। और बस इस जो है अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और बिल्कुल लो कर देते हैं और यहाँ पे इसको चला देते हैं। उसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी डाला हुआ था, ठीक है ना, जब हमने मूली को उबाला था ना तब भी नमक को डाला था, इस बात का ध्यान रखना है। कम ही नमक डालना है, मतलब ज़्यादा हो गया तो फिर अचार बेकार हो जाएगा। नमक मिर्च मसाले हम बाद में भी डाल सकते हैं अगर आपको कम लगे। अच्छे से मिला देते हैं। खाने वाले बैठ चुके हैं, ठीक है ना। आपको यहाँ पे हांडी नज़र नहीं आ रही है ना, तो अब खाने का टाइम हो चुका है और पीछे मेरी भी थाली लग चुकी है, तो वो बुला रहे हैं आके खाना खा लो। आज मुझे खाने में अचार खाना है, तो चलिए मैं अपना अचार ले लेती हूँ। इससे एक तो अचार चेक हो जाएगा इसमें मिर्च मसाले कैसे हैं, और मेरा खाने का काम भी हो जाएगा, क्योंकि अचार की जल्दी मुझे बहुत रहती है, मतलब अचार खाना ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे इसमें नमक कम लग रहा था, मैंने थोड़ा सा नमक यहाँ पे डाल दिया है। अगर अभी भी कम लगा तो मैं बाद में डाल दूँगी। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं और अचार अभी गर्म भी है, तो जब तक मैं खाना खाऊंगी ना ये ठंडा हो जाएगा डब्बे में डालने के लायक। तो अभी पैक करके रख दूँगी, सुबह का कोई काम नहीं छोड़ूंगी। ढक के साइड में छोड़ दिया और खाना खाने के लिए चली गई हूँ। यकीन मानिए मेरी सासू माँ ना अचार नहीं खाती है। जैसे नॉर्मली मैं चरा के अचार बनाती हूँ ना, वो खाती नहीं है, क्योंकि मम्मी ना दांत वाँत की थोड़ी सी कमी आ रही है, तो वो बोलती है कि मुझसे खाया नहीं जा रहा है। और जब ये अचार खाया ना तो उन्होंने आज कई सारी स्लाइसें खा ली, बोले तूने अचार कैसे बनाया है, मतलब खाने में भी अच्छा लग रहा है और मुझसे खाया जा रहा है, तो अच्छी बात है ना किसी से खाया जा रहा है। जब मैंने अचार खाया मुझे वहाँ पे बिल्कुल भी इसमें तीखापन नहीं लग रहा था, ठीक है ना। ये केवल टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। मुझे तीखापन नहीं लग रहा था, मुझे नमक कुछ ज़्यादा सा कम लग रहा था। मैंने यहाँ पे नमक भी डाल दिया है, थोड़ी सी मिर्च भी डाल दिया है, तीखे वाले लाल मिर्च पाउडर, साथ में एक नींबू निचोड़ दिया है। मेरे पास एक ही नींबू था, वैसे मुझे इसमें ना दो नींबू निचोड़ने थे, लेकिन ये काफ़ी मोटे साइज़ का था, एक से काम चल जाएगा, कम लगेगा तो बाद में निचोड़ देती हूँ। मैंने बोला ना ये अचार ऐसा है जो भी चीज़ कम लगे आप बाद में भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब आप देखिए अचार का कितना अच्छा कलर आ रहा है, है कि नहीं। जितना अच्छा इसका कलर आ रहा है ना, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगने वाला है। ये अचार ऐसा है, साथ के साथ बनाइए और साथ के साथ ही खाइए। ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करना चाहते हो तो आपके घर में ये रुकेगा नहीं, इसका टेस्ट ही कुछ ऐसा होता है। छोटो सी कढ़ाई में सर्व कर दिया है क्योंकि आपको दिखाना भी होता है। देखिए तो मसाला हमने ऐसा कूटा पीसा था, मतलब देख आपको देखिए आपको ना मतलब सारा मसाला ना हर स्लाइस के ऊपर दिखाई दे रहा है ना, तो ऐसा ही होना चाहिए। अचार की क्वांटिटी ज़्यादा थी, मेरे पास कोई कांच का जार नहीं था और वैसे भी मुझे लंबे समय के लिए स्टोर नहीं करना था, मैंने इसको प्लास्टिक के डब्बे में ही कर दिया है। लीजिए अचार हमारा तैयार हो चुका है, ठीक है ना। तो राधे राधे दोस्तों, आप भी अपने घर में इस अचार को बनाइएगा ज़रूर, सभी को बहुत पसंद आएगा।